नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी भाइयों बहनों का आपके अपने online YouTube channel Agri Guruji's में। दोस्तों आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं टी.जी.टी कृषि 2016 के हल प्रश्न पत्र के बारे में, जिसका पहला पार्ट हम लोग देख चुके हैं और ये दूसरा पार्ट है जिसमें हम लोगों को तिरपन नंबर के क्वेश्चन से आज स्टार्ट करना है। ठीक है, बावन प्रश्न तक हम लोगों ने प्रीवियस पार्ट में देख लिया था। चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन। और आप जो भी भाई बहन आज पहली बार देख रहे हैं या आपने अभी तक नए वाले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उससे जुड़ जाइए, क्योंकि वहाँ पे आपका TGT PGT practice set start किया जा चुका है, वहाँ पे चल रहा है। ठीक है ना। चलिए तो बिल्कुल उसको देखे रहिएगा आप लोग। और मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि वहाँ पे जो चल रहा है वो बहुत महत्वपूर्ण सेशन है और आप खुद प्रैक्टिस करिए और उस चीज़ को अपने ज्ञान के मूल्यांकन को आप स्वयं करिए, क्योंकि अब खुद से ज़्यादा मूल्यांकन और कुछ नहीं हो सकता। मैं आपका मूल्यांकन नहीं कर सकता, आपको खुद अपने ज्ञान का मूल्यांकन करना चाहिए। चलिए भाइयों स्टार्ट करते हैं सेशन और बात करेंगे मृदा और पादप पृष्ठ से जल की कुल हानि क्या कहलाती है, तो इसे कहते हैं इवेपोट्रांसपिरेशन। ठीक है ना। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न क्या है, जो इवेपोट्रांसपिरेशन होता है इसे किसके किसके द्वारा मापा जा सकता है, तो याद रखिएगा लाइसीमीटर के द्वारा, सॉइल मॉइस्चर डिप्लीशन स्टडीज़ के द्वारा, ET can be measured by evaporation या इवेपोरेशन डाटा। ठीक है, इसके अंतर्गत हमारा USWB class A open pan evaporimeter आता है, सनकेट स्क्रीन इवेपोरीमीटर आता है, पोर्टेबल इवेपोरीमीटर आता है। इन सभी के द्वारा हम लोग इवेपोट्रांसपिरेशन को मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल स्तर को मापने का उपकरण है कौन सा? इसमें से जल स्तर को मापने का उपकरण है, एग्जैक्टली याद रखिएगा पीजोमीटर के द्वारा क्या किया जाता है, जल स्तर को मापा जाता है। एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट हैं, उसका उपयोग किस लिए होता है जिसको हम लोग देखते हैं। चलिए, पीजोमीटर जो है ये जल की गहराई को मापने के लिए इस्तेमाल में आता है। पोटोमीटर क्या करता है, तो वाष्पोत्सर्जन को मापता है। कौन? पोटोमीटर। लाइसीमीटर क्या करता है, तो यह इवेपोट्रांसपिरेशन जिसे वाष्पन वाष्पोत्सर्जन कहते हैं, लाइसीमीटर के द्वारा मापा जाता है। मैनोमीटर द्वारा हम लोग रूट प्रेशर को मेजर करते हैं, अर्थात जड़ दाब को मेजर करते हैं। अल्टीमीटर जो होता है ये ऊंचाई को मापता है और एनीमोमीटर जो होता है ये वायु की गति को मापता है। वायु की दिशा को कौन मापेगा, तो विंड वेन मापेगा। ये सभी चीज़ें जो हैं, पीजोमीटर जल की गहराई को, पोटोमीटर वाष्पोत्सर्जन को मापेगा, लाइसीमीटर इवेपोट्रांसपिरेशन को मापेगा, मैनोमीटर रूट प्रेशर अर्थात जड़ दाब को मापेगा, अल्टीमीटर ऊंचाई को मापेगा, एनीमोमीटर वायु की गति को मापेगा, विंड वेन वायु की दिशा को ज्ञात करता है। ठीक है ना। चलिए बात करेंगे अगले प्रश्न के बारे में। वह भूमि क्षेत्र जो एक उभयनिष्ठ बिंदु पर निकलता है क्या कहलाता है? तो वह भूमि क्षेत्र जो एक उभयनिष्ठ बिंदु पर निकलता है, land area which drain to a common point is known as, उसे क्या कहते हैं भाइयों? तो याद रखिएगा उसे वाटर शेड एरिया या जल संग्रह क्षेत्र कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट वन की हम लोग। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, एक कीट के शरीर के तीन अंग हैं, कौन-कौन से? जो कीट होता है उसका शरीर तीन भागों में बटा हुआ होता है और वो भाग कौन-कौन से होते हैं? तो हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमेन। सिर, वृक्ष यहाँ लिखा है, वक्ष होना चाहिए, सिर, वक्ष और पेट, इन तीन भागों में डिवाइड होता है एक कीट का शरीर। किसमें किसमें? हेड, थोरेक्स एंड एब्डोमेन, सिर, वक्ष और पेट, तीन भागों में, ठीक है ना। चलिए बात करेंगे नेक्स्ट वन की। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न आ रहा है, बाजरे में इस, स्मट रोग है, जो स्मट रोग होता है बाजरे का वो किसके द्वारा होता है? वो सीड बॉर्न, सॉइल बॉर्न है, एयर बॉर्न है, सीड बॉर्न है या फिर नन ऑफ एबव। तो याद रखिएगा जो बाजरे का स्मट रोग होता है वो कैसा होता है? तो सीड बॉर्न अर्थात बीज जनित रोग होता है। कुछ इंपॉर्टेंट रोग हैं, ठीक है, और उसके फैलने का माध्यम है। तो गेहूँ का जो लूज स्मट है ये सीड बॉर्न है, बाजरे का स्मट ये भी हमारा बीज जनित रोग है। गेहूँ का ईयर कॉकल तो यह हमारा सॉयल बॉर्न डिजीज अर्थात मृदा जनित रोग होता है। आलू का पछेती अंगमारी तो वायु, वायु बीज एवं मृदा जनित रोग होता है ये। अरहर का उकठा जो है ये विल्ट जिसे बोलते हैं, मृदा जनित रोग होता है जो फ्यूजेरियम स्पीसीज के द्वारा होता है, ठीक है ना। चलिए, मृदुरोमिल आसिता जिसे डाउनी मिल्ड्यू बोलते हैं एक है, ये कैसा है? बीज जनित है, मृदा जनित है, बीज और मृदा जनित है या फिर वायु जनित है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है और सही जवाब क्या हो जाएगा? तो जो मृदुरोमिल आसिता या डाउनी मिल्ड्यू है यह सीड एंड सॉइल बॉर्न अर्थात यह बीज के द्वारा भी होता है और मृदा के द्वारा भी होता है। एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। इसके साथ साथ अगर हम लोग बात करें बीज एवं मृदा जनित रोगों के बारे में तो मृदुरोमिल आसिता हो जाएगा, गेहूँ का रस्ट हो जाएगा, क्रूसीफर का सफ़ेद किट हो जाएगा जिसे वाइट रस्ट ऑफ क्रूसीफर बोलते हैं, ठीक है ना। चलिए बात करेंगे आगे हम लोग। अनुपूरक परागण सामान्यतः में बीज समुच्चयन को बढ़ाने के लिए किया जाता है। जो सप्लीमेंट्री पॉलिनेशन होता है अर्थात अनुपूरक परागण होता है वह किस फसल में बीज समुच्चय को बढ़ाने के लिए प्रयोग में लाया जाता है? तो याद रखिएगा सूर्यमुखी में सप्लीमेंट्री पॉलिनेशन प्रक्रिया को उपयोग में लाया जाता है। किस लिए? तो बीज समुच्चय को बढ़ाने के लिए। क्या? सीड सेट को बढ़ाने के लिए सूर्यमुखी में सप्लीमेंट्री पॉलिनेशन इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है ना। चलिए, जलद बीज अंकुरण क्षमता परीक्षण है, जलद बीज अंकुरण क्षमता परीक्षण क्या है? तो यहाँ पे इंग्लिश देखते हैं, सीड वियाबिलिटी टेस्ट। जो क्विक सीड वियाबिलिटी टेस्ट है यह किस कौन से परीक्षण के द्वारा किया जाता है? तो याद रखिएगा टेट्राजोलियम टेस्ट, जिसे शॉर्ट में टी जेड टेस्ट भी कहते हैं। ठीक है, ये किसके लिए? तो वियाबिलिटी टेस्ट के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। आगे बात करेंगे, टेट्राजोलियम टेस्ट जो होता है इसका पूरा नाम आप जान लीजिए, ट्राइफेनाइल टेट्राजोलियम क्लोराइड। ठीक है, two three five triphenyl tetrazolium chloride और ब्रोमाइड, इसका पूरा नाम होता है, कभी-कभी आपसे पूछ लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे हम लोग, आम के नियमित फलन के लिए किस वृद्धि नियामक की संस्तुति की जाती है? जो रेगुलर बियरिंग होता है आम में, उसे इन्हेंस करने के लिए, उसे बढ़ाने के लिए किस वृद्धि नियामक अर्थात रेगुलेटर का हम लोग इस्तेमाल करते हैं? तो याद रखिएगा पैक्लोब्यूट्राजोल का इस्तेमाल किया जाता है <clears throat> आम में, किसके लिए? रेगुलर बियरिंग को बढ़ाने के लिए। ठीक है, चलिए बात करेंगे हम लोग अगले महत्वपूर्ण प्रश्न के, सब्जियों का अच्छा या सब्जियां किसका अच्छा स्रोत होती हैं? तो उम्मीद है कि आप लोग ये जानते ही होंगे। 2016 में जो लोग दिए होंगे, बहुत ईजी पेपर भी है, आप लोग देख सकते हैं। जो सब्जियां होती हैं ये किसका उत्तम स्रोत होती हैं? तो विटामिन्स का एक अच्छा स्रोत होता है। कौन? वेजिटेबल। ठीक है, चलिए डिब्बाबंदी के लिए टमाटर को पर काटा जाता है, किस अवस्था पर काटा जाता है डिब्बाबंदी के लिए, जिसे हम लोग कैनिंग कहते हैं। For the process of canning tomato fruit are harvested at. जो डिब्बाबंदी के लिए टमाटर को हम लोग किस अवस्था पर काटते हैं? तो याद रखिएगा हमेशा लाल पकी दशा में अर्थात रेड राइप स्टेज पर काटते हैं कैनिंग प्रोसेस के लिए। ठीक है ना, बहुत महत्वपूर्ण होता है। आगे बात करेंगे, पशु एवं भैंस परिवार से आते हैं। यहाँ पे पशु का मतलब गाय हो जाता है। गाय और भैंस किस परिवार से आते हैं? कैटल एंड बफेलोज किस परिवार से आते हैं? तो मैंने आज सुबह के प्रैक्टिस सेट में आपको बताया था, यहाँ पे वो ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, आप लोग लिख लीजिएगा बोविडी कुल से। ठीक है, बोविडी कुल से बिलोंग करते हैं गाय, भैंस, बकरी। ठीक है ना, ये आज सुबह का जो नए वाले चैनल पे प्रैक्टिस सेट हुआ है उसमें भी प्रश्न ये था। तो ये मिला जुला के ये कहा जा सकता है एक भी प्रश्न आपका बाहर से नहीं आएगा। जैसे देखिए, गाय का कुल क्या है? बोविडी है। भैंस का बोविडी है, भेड़ का बोविडी है, बकरी का बोविडी है, सूकर का स्यूडी है, ऊंट का कैमेलिडी है। ये सभी जो हैं वो प्रैक्टिस सेशन में आपको सुबह करवा दिए गए हैं। बात करेंगे गाय के दूध में उपस्थित प्रोटीन कौन सा होता है? आप सभी लोग जानते हैं दूध में उपस्थित प्रोटीन को क्या कहते हैं? केसीन प्रोटीन कहा जाता है। ठीक है ना, चलिए गेहूँ की अंडे में जो प्रोटीन उपस्थित होती है उसे क्या कहते हैं? एल्बुमिन कहते हैं। मक्के की प्रोटीन को जीन कहते हैं। गेहूँ में कौन सी प्रोटीन होती है? तो ग्लूटीन प्रोटीन पाई जाती है, ठीक है ना। भैंस के दूध में कौन सी प्रोटीन होती है? तो कैरोटीन होती है। गाय के दूध में कौन सी प्रोटीन होती है? तो केसीन होती है, ठीक है। रिंडर पेस्ट के कारण होता है, रिंडर पेस्ट या जिसे पोकनी रोग कहते हैं, किसके कारण होता है? तो याद रखिएगा ये हमारा वायरस के द्वारा होता है रिंडर पेस्ट। कुछ इंपॉर्टेंट रोग हैं जैसे चेचक, यह किसके द्वारा होता है? तो जीवाणु के द्वारा होता है। विषाणु के द्वारा, सॉरी, विषाणु के द्वारा कौन कौन सा? चेचक हो जाएगा, खुरपका मुंहपका, पशु प्लेग। जीवाणु के द्वारा थनैला, क्षय रोग और गला घोटू हो जाता है, ठीक है, जिसे हम लोग बिल्कुल गला घोटू। कवक से कौन कौन सा होता है? तो दाद हो जाएगा, कवक जनित गर्भपात हो जाएगा, ठीक है। और प्रोटोजोआ से होता है सर्रा, सुर्रा लिखा है, सर्रा होता है। मलेरिया और किलनी ज्वर, ये सभी किससे होते हैं? प्रोटोजोआ से होते हैं। रानीखेत जो है, रानीखेत आपसे पूछ लेता है रानीखेत किसके द्वारा होगा, तो ये बिल्कुल याद रखिएगा वायरस के द्वारा रानीखेत होता है, ठीक है। चलिए, नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी? नाबार्ड जो आपके लीडिंग बैंक का कार्य करती है एग्रीकल्चर सेक्टर के लिए, बिल्कुल याद रखिएगा 1982 में, ठीक है, 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की स्थापना की गई थी। किस कमेटी के सुझाव पर की गई थी? तो याद रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है, शिवरमन कमेटी। शिवरमन कमेटी की अध्यक्षता में एक समिति बनी थी जिसके आधार पर आरबीआई द्वारा नाबार्ड अर्थात राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक की स्थापना 12 जुलाई 1982 को की गई थी, ठीक है ना। चलिए बात करते हैं निम्नलिखित में से किस संगठन का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। तो बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है इसका मुख्यालय कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में है। आगे बात करेंगे हम लोग, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के चिन्ह में कौन सी फसल का चित्र है? जो आईसीएआर का लोगो है उसमें किस फसल का चिन्ह है? बहुत महत्वपूर्ण और बड़ा इजी सा प्रश्न है, आप लोग कभी गौर नहीं किए होंगे, कुछ लोग आज गौर करेंगे ये प्रश्न पढ़ने के बाद। तो याद रखिएगा उसमें गेहूँ का चिन्ह है, वीट का चिन्ह है आईसीआर के लोगो में, ठीक है। चलिए आईसीआर की स्थापना जो है वो उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद अर्थात Indian council of agriculture research की स्थापना जो थी वो 1926 में रॉयल कमीशन ऑन एग्रीकल्चर के नाम पर किया गया था। 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को इसका नाम बदलकर imperial council of agriculture research रखा गया। फिर उन्नीस सौ सैंतालीस में इसका पुनः नाम परिवर्तित होकर के क्या हो गया, इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर हो गया। आपसे पूछ लेता है कि जो imperial council of agriculture research था इसका नाम इंडियन कब हुआ, तो उन्नीस सौ सैंतालीस में इसका नाम इंडियन काउंसिल ऑफ एग्रीकल्चर हुआ था। इसके पहले डीजी जो थे वो बीपी पॉल थे, ठीक है, और इसके चिन्ह में, इसके लोगों में गेहूँ की फसल का चिन्ह है। बीपी पॉल को क्या कहते हैं, फादर ऑफ रोज के नाम से भी जानते हैं। पश्चिम घाट के ढलान पर वर्षा का प्रकार कैसा होता है, तो पश्चिम घाट का ढलान पे जो बारिश होती है वो ओरोग्राफिक अर्थात पर्वतीय वर्षा होती है। आगे बात करेंगे हम लोग, पादप वृद्धि अवधि और तापमान के बीच संबंध क्या कहलाता है? जो पादप वृद्धि अवधि और तापमान के बीच में संबंध होता है उसे हम लोग कहते हैं फोटोथर्मल यूनिट, पीटीयू कहते हैं, फोटोथर्मल यूनिट, ठीक है, प्रकाश ऊष्मीय इकाई। आगे बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन का, अंतरसस्यीय क्रियाओं का अर्थ के लिए है। जो अंतरसस्यीय क्रियाओं का अर्थ होता है वो किसके लिए होता है? तो खरपतवारों को नष्ट करने के लिए होता है। एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करें हम लोग अगले प्रश्न पर, मृदा पर पपड़ी जमना में एक समस्या है। किस गण के मृदा में एक समस्या होती है क्या जो मृदा पर पपड़ी जम जाती है? तो याद रखिएगा अल्फीसाल गण के अंतर्गत जो मृदाएं आती हैं उनमें पपड़ी एक समस्या के रूप में जानी जाती है। दालों को फसलीय प्रणाली में प्राथमिकता दी जाती है क्यों? दालों को फसलीय प्रणाली में प्राथमिकता क्यों दी जाती है पूछ लिया जाए तो याद रखिएगा क्यों, क्योंकि उनमें फर्टिलिटी रेसिस्टेंट क्रॉप अर्थात उर्वरता पुनर्भंडारक फसलें होती हैं, फर्टिलिटी रेसिस्टेंट क्रॉप होती हैं, ठीक है ना। चलिए आगे बात करेंगे हम लोग, जौ में एक प्रसिद्ध वस्तु है, जौ जो होती है तो माल्टिंग और बेवरिंग इंडस्ट्री के लिए अर्थात रस और शराब उद्योग के लिए जो जौ होता है ये एक बहुत महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है, ठीक है। माल्ट वगैरह शराब वगैरह जो होता है वो जौ से बनाया जाता है। क्यों बनाया जाता है? क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट सबसे अधिक जौ में पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी दलहन फसल को शाकाहारी मांस कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, शाकाहारी मांस किसे कहते हैं? तो आप सीधा कहेंगे काउपी अर्थात लोबिया को कहा जाता है, ठीक है, फेबेसी कुल से लोबिया बिलोंग करता है। आगे बात करें हम लोग, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्य सफ़ेद सरसों रेपसीड को दर्शाता है? तो याद रखिएगा सरसों और तारा मीरा जो है ये क्या करता है, सफ़ेद सरसों या रेपसीड को इंडिकेट करता है, दर्शाता है। आगे बात करेंगे, पूर्ण उर्वरक का अर्थ है उर्वरक जिसमें क्या होता है पूर्ण उर्वरक, तो जिनमें तीन प्राथमिक पोषक तत्व पाए जाते हों, एन पी के, उसे हम लोग कहेंगे पूर्ण उर्वरक या कंप्लीट फर्टिलाइजर। नेक्स्ट वन की बात करें, के सी आई, के सी आई को क्या कहते हैं? तो के सी आई को हम लोग क्या कहते हैं, muriate of potash, M O P. K C I का मतलब होता है पोटेशियम क्लोराइड, ठीक है, के सी एल है ये, सॉरी, के सी एल को क्या कहते हैं, म्यूरिएट ऑफ पोटास कहते हैं। यहाँ पर आई लिखा हुआ है इसलिए हिंदी में गड़बड़ हुआ। के सी एल पोटेशियम क्लोराइड, जिसे म्यूरिएट ऑफ पोटास के नाम से भी जाना जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइट्राइट को नाइट्रेट रूप में परिवर्तित करने में शामिल सूक्ष्मजीव कौन सा है? नाइट्राइट को नाइट्रेट में कौन परिवर्तित करता है? सीधा सा जवाब होगा नाइट्रोबैक्टर। ये सभी प्रश्न सॉल्व करवाए जा चुके हैं। अब आप लोग कितना पढ़ेंगे, कितना प्रीवियस वीडियोस को देख रहे हैं, वो आपके ऊपर निर्भर करेगा। जिप्सम का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो C S C A S O four into two H two O होता है। ये तो बिल्कुल ईजी है, वन-लाइनर नोट्स में भी है, थियोरेटिकल नोट्स में भी है, ठीक है। चलिए, Darcy law is related to, जो डर्सी लॉ होता है भाइयों, ये flow of liquid through porous medium, अर्थात पोरस मीडियम के द्वारा जो लिक्विड का बहाव होता है उससे संबंधित होता है हमारा, ठीक है ना। चलिए, इसमें से कौन पौधों में नमी तनाव के समय पौधों में संचित होता है? जो जब मॉइस्चर स्ट्रेस होता है पौधों में तो कौन सा पदार्थ उनमें संचित होने लगता है? तो याद रखिएगा, प्रोलीन नामक एक तत्व होता है जो मॉइस्चर स्ट्रेस के कंडीशन में पौधों में क्या होता है, संचित होने लगता है, और यह एक प्रकार का अनावश्यक अमीनो अम्ल होता है, ठीक है ना। चलिए, वाष्पोत्सर्जन क्या है? वाष्पोत्सर्जन ट्रांसपिरेशन क्या है? बिल्कुल याद रखिएगा, water loss from plant surface is known as transpiration. पौधे की सतह से जल का नुकसान ही ट्रांसपिरेशन कहलाता है। बात करेंगे upper limit of available water in soil, उसे क्या कहते हैं? जो अपर लिमिट होता है of available water in soil का, उसे हम लोग क्या कहते हैं? तो ध्यान दीजिएगा, उसे फील्ड कैपेसिटी कहा जाता है, ठीक है ना। चलिए, एग्रोस्टोलॉजी का अध्ययन है। एग्रोस्टोलॉजी का अध्ययन क्या है? तो घासों का अध्ययन करना क्या कहलाता है? एग्रोस्टोलॉजी। फॉरेस्ट्री के अंतर्गत क्या करते हैं? तो वृक्षों का अध्ययन। सिल्वीकल्चर के अंतर्गत चारागाह का, ओलेरीकल्चर में सब्जियों का अध्ययन और पोमोलॉजी में फलों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कीट विज्ञान से संदर्भित है। कीट विज्ञान से क्या संदर्भित है? तो कीटों का अध्ययन इंटोमोलॉजी कहते हैं, ठीक है। चलिए, इंटोमोलॉजी कीटों का अध्ययन होता है। फाइटोपैथोलॉजी पौधों में रोगों का अध्ययन है। निमेटोलॉजी सूत्रकृमि का अध्ययन है। मेट्रोलॉजी जलवायु का अध्ययन है। इकोलॉजी पारिस्थितिकी का अध्ययन कहलाता है। गन्ने में डेड हार्ट किसके कारण होता है? बड़ा इजी सा प्रश्न है। तो जो डेड हार्ट होता है भाइयों, ये हमारा टॉप बोरर अर्थात शीर्ष छेदक के द्वारा होता है, जिसका नाम होता है क्या? ट्राइपोराइजा निवेला, और ये पायरेलिडेडी कुल का हमारा सदस्य होता है।
माइकोलॉजी के अध्ययन से संबंधित है। माइकोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन किया जाता है? तो फंजाई का या फंगी का अध्ययन किया जाता है। फाइकोलॉजी के अंतर्गत किसका किया जाता है? तो एल्गी का। बैक्टीरियोलॉजी के अंतर्गत बैक्टीरिया का, प्रोटो, प्रोटोजोलॉजी के अंतर्गत प्रोटोजोआ और वायरोलॉजी के अंतर्गत वायरस का अध्ययन किया जाता है। वह पौधा जो मुख्य फसल से थोड़ा विचलित होता है क्या कहलाता है? तो इसे हम लोग ऑफ टाइप प्लांट कहते हैं। एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही होगा। ठीक है, चलिए, वे बीज जिनमें भ्रूण नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग कहते हैं एल्ब्यूमिन रहित बीज। ठीक है, एक्सल्ब्यूमिनस सीड। और जिनमें बीज पाया जाता है उन्हें क्या कहते हैं? एल्ब्यूमिनस सीड। ठीक है, तो बिल्कुल ऑप्शन नंबर बी, जिसमें भ्रूणपोष नहीं होता है तो इसमें अल्बुमिन रहित बीज में भ्रूणपोष नहीं पाया जाता, और जो अल्बुमिन सहित है या एल्बुमिनस सीड है इसमें भ्रूणपोष पाया जाता है, याद रखिएगा। आगे चलेंगे हम लोग। एक परिपक्व और बीज वाली फल पकी अंडाशय किससे संबंधित है? तो इसे हम लोग फल कहते हैं, फ्रूट। ठीक है, चलिए, मार्मलेड बनाने के लिए निम्नलिखित में से किस फल का सबसे अधिक प्रयोग किया जाता है? मार्मलेड बनाने के लिए ध्यान दीजिएगा, हमेशा खट्टे पदार्थों का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, संतरा बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, अर्थात नींबू वर्गीय फलों का हम लोग इस्तेमाल करेंगे। आगे बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी सब्जियां चीनोपोडिएसी परिवार से आती हैं? बहुत महत्वपूर्ण है। चीनोपोडी, चीनोपोडिएसी कुल से कौन बिलोंग करेगा? स्पिनाच, जिसे पालक कहा जाता है, ये चीनोपोडिएसी कुल से बिलोंग करती है। जैसे आलू हो गया, आलू हमारा सोलेनेसी कुल से बिलोंग करता है। शकरकंद कन्वॉन्वुलेसी से, भिंडी मालवेसी, पालक चीनोपोडिएसी, फूल गोभी क्रूसीफेरी। ठीक है ना। चलिए, खीस पिलाना के लिए आवश्यक है। खीस जो होता है ये रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ा देता है, इसलिए खीस पिलाना, कोलेस्ट्रम पिलाना बच्चों को आवश्यक हो जाता है। आगे बात करेंगे, पशु प्लेग का दूसरा नाम क्या है? पशु प्लेग का दूसरा नाम जो होता है उसे कहते हैं रिंडर पेस्ट, अर्थात पोकनी डिजीज। ठीक है ना। पशु प्लेग रिंडर पेस्ट कहते हैं, चेचक को पॉक्स कहते हैं, गिल्टी रोग को एंथ्रेक्स कहते हैं जिसे चुड़चुड़ी रोग भी कहा जाता है, थनैला को मेस्टाइटिस कहते हैं, क्षय रोग को ट्यूबरकुलोसिस या टीबी भी कहा जाता है। गाय से भ्रूण का निष्कासन क्या कहलाता है? तो काल्विंग कहा जाता है। गाय से भ्रूण का निष्कासन, जब भी गाय से भ्रूण का निष्कासन होगा तो उसे क्या कहेंगे? उसे हम लोग कहेंगे काल्विंग। भैंस से भ्रूण का निष्कासन होगा तो क्या कहेंगे? उसे भी काल्विंग कहेंगे। बकरी के ब्यानी को क्या कहते हैं? किडिंग कहते हैं। भेड़ में लैम्बिंग कहते हैं, सूकर में फरोइंग कहते हैं और मुर्गी में हैचिंग कहते हैं। ये बड़ा नॉर्मल सा चीज़ है, ये तो कई बार हमने सॉल्व भी करवा दिया सब। निम्नलिखित पौधों में से किसकी प्रकाश श्वसन दर उच्चतम होती है? तो याद रखिएगा धान की प्रकाश श्वसन दर सबसे उच्चतम होती है। ठीक है ना। चलिए, और साथ ही साथ एक बार पूछ दिया था सी थ्री या सी फोर किसमें होता है, तो प्रकाश श्वसन का सबसे अधिक दर जो होता है वो सी थ्री प्लांट में होता है, ठीक है ना। चलिए, खाद्य एवं कृषि संगठन F A O food and agriculture organisation का मुख्यालय कहाँ है? आप सभी लोग जानते हैं, इसका मुख्यालय रोम इटली में है, ठीक है ना। चलिए, स्थापना कब हुआ था? तो 16 अक्टूबर 1945 को फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का स्थापना किया गया था, ठीक है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन का। राष्ट्रीय जैविक स्ट्रेस प्रबंधन संस्थान कहाँ है? तो ये हमारा रायपुर छत्तीसगढ़ में स्थित है, जिसे कहते क्या है? N I B S M, national institute of biotic stresses management, Raipur Chhattisgarh, ठीक है ना। चलिए, दिए गए स्थान और समय पर वायुमंडलीय दशाओं को क्या कहा जाता है? तो उसे मौसम कहते हैं, ठीक है। जलवायु होता है ये लंबी अवस्था को दर्शाता है, मौसम होता है ये छोटी अवस्था को दर्शाता है, और इन सभी का अध्ययन जो होता है वो क्या कहलाता है? मौसम विज्ञान। मौसम का अध्ययन मौसम विज्ञान कहलाता है। बात करेंगे मेघ बीजन किसकी सहायता से किया जाता है, तो एक होता है वार्म सीडिंग, एक होता है कोल्ड सीडिंग। तो जो मेघ बीजन किया जाता है वो किसके द्वारा किया जाता है? तो याद रखिएगा सिल्वर आयोडाइड के द्वारा, ठीक है ना। चलिए, मृदा के बड़े छिद्र सामान्यतः भरे होते हैं किससे? तो वाटर और एयर दोनों के द्वारा मृदा के छिद्र, जिसे पोर स्पेस कहते हैं, वो भरे रहते हैं। आगे बात करें, वह मशीनी उपकरण जो संरक्षण कृषि में प्रयुक्त नहीं होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे हम लोग रोटावेटर कहते हैं। ये हमारा संरक्षण कृषि में प्रयुक्त नहीं होता है। बाकी के जो टर्बोसीडर हैं रे या रेज्ड बेड प्लांटर हैं, ये सभी हमारे प्रयोग में लाए जाते हैं। बात करेंगे कई वर्षों तक एक ही खेत में एक ही फसल बार बार उगाना क्या कहलाता है? तो उसे हम लोग एकल फसली कृषि या मोनोक्रॉपिंग कहते हैं, ठीक है। चलिए आगे बात करेंगे गेहूं में सिंचाई के लिए सबसे क्रांतिक अवस्था। बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, C R I stage, crown root initiation stage बोलते हैं, ठीक है। गेहूं के लिए क्रांतिक अवस्था सिंचाई का कौन सा है? तो सी आर आई स्टेज है। धान के लिए पेनिकल स्टेज है और मिल्किंग स्टेज, बाजरे के लिए फ्लावरिंग स्टेज, मक्के के लिए सिल्किंग स्टेज और टेसल स्टेज, सोयाबीन के लिए पुष्पावस्था और फली भरते समय अर्थात पार्ट फिलिंग, ठीक है। डोसा और इडली जैसे भोज्य पदार्थों में निम्नलिखित में से कौन सी दलहन फसल मुख्य घटक के रूप में प्रयोग की जाती है? तो याद रखिएगा ब्लैक ग्राम या जिसे उर्द कहते हैं, डोसा और इडली जैसा भोज्य पदार्थ इसी से बनाया जाता है, उर्द से, ठीक है। बात करेंगे नेक्स्ट वन की। अफ्लाटॉक्सिन समस्या निम्नलिखित में से कौन सी तिलहन फसल में सर्वाधिक पाई जाती है? अफ्लाटॉक्सिन की समस्या ग्राउंड नट में पाई जाती है, मूंगफली में पाई जाती है, ठीक है ना, याद रखिएगा।
सरसों के पौधे में फली के नाम से जानी जाती है, तो सरसों की फली को क्या कहा जाता है? सिलिकुआ कहा जाता है। एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। सरसों के पौधे की फली को क्या कहते हैं? तो सिलिकुआ कहा जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट फल हैं, उसके फल का प्रकार है। सरसों के फल के प्रकार को क्या कहते हैं? सिलिकुआ। आम को कहते हैं ड्रूप, अमरूद को कहते हैं बेरी, आंवला को कहते हैं कैप्सूल, गेहूं को कहते हैं कैरियोप्सिस, पपीते को कहते हैं बेरी। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट रहेगा। आगे बात करते हैं, पौधे को पर्याप्त और उपयुक्त अनुपात में पोषक तत्वों की आपूर्ति करने की मृदा की अंतर्निहित विशेषता जो होती है उसे क्या कहते हैं? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, और बिल्कुल मृदा की उर्वरता या सॉइल फर्टिलिटी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से कौन सा उर्वरक पूर्णतः भारत में बाहर से आयात किया जाता है? आप सभी लोग जानते हैं पोटासिक उर्वरक जो होता है यह पूर्णतः आयात पर ही भारत इस पे निर्भर है अभी, ठीक है, जिसे कहते हैं कुछ पोटास युक्त उर्वरक है जिनका सूत्र है और पोटेशियम की मात्रा है। पोटेशियम क्लोराइड जिसे KCl कहते हैं, अट्ठावन से बासठ परसेंट पोटेशियम होता है। Potassium sulphate K two S O four जिसमें अड़तालीस से बावन परसेंट पोटेशियम पाया जाता है। Potassium nitrate K N O three जिसमें चौवालीस परसेंट पोटेशियम पाया जाता है। नेक्स्ट वन की बात करें, माइकोराइजा पौधे के किस भाग से संबंधित है? तो माइकोराइजा जो होता है वो रूट से एसोसिएट होता है, रूट से संबंधित होता है, किसमें? उच्च कुल के पौधों में, ठीक है ना। चलिए, निम्नलिखित में से कौन सा मृदा प्रकार अधिकतम जल धारण करता है? तो याद रखिएगा क्ले सॉइल सबसे अधिक जल धारण क्षमता होती है चिकनी मृदा की, ठीक है। बात करेंगे जल दाब परिस्थितियों के अंतर्गत सबसे पहले निम्न में से कौन प्रभावित होता है? तो सबसे पहले कौन प्रभावित होगा? एग्जैक्टली याद रखिएगा कोशिका विभाजन का दीर्घीकरण अर्थात सेल डिवीजन एंड इलोंगेशन सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है जल दाब परिस्थितियों के अंतर्गत। आगे बात करेंगे निम्नलिखित में से किस फसल को अधिक जल चाहिए होता है? बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिएगा यहाँ गन्ना जो है इसे सबसे अधिक जल चाहिए होगा। बात करें धान की तो इसे 1400 से 1600 मिलीमीटर प्रति हेक्टेयर जल चाहिए, ठीक है। गेहूं की 420 से 450, मूंगफली का 556 से 634, कपास को 560 से 620 और गन्ने को 1500 से 1650 एम एम प्रति हेक्टेयर जल चाहिए होता है, जिसे मिलीमीटर कहते हैं।
आगे बात करेंगे पादप जल स्थिति में निम्नलिखित में से कौन सा संबंधित नहीं है। तो याद रखिएगा पादप जल relative water content, diffusion pressure deficit सभी संबंधित है, टर्गर पोटेंशियल भी है, बट इन्फिल्ट्रेशन रेट जो है ये मृदा से संबंधित होता है, ये पादप जल से कोई इसका संबंध नहीं होता है, इन्फिल्ट्रेशन अर्थात अंतःस्पंदन। ठीक है, चलिए भारी मशीनरी के प्रयोग द्वारा मृदा दृढ़ता क्या होती है? जब भारी मशीन का प्रयोग किया जाता है तो मृदा अपरदनीयता को बढ़ता है, अर्थात इंक्रीज सॉइल इरोडेबिलिटी, मृदा का जो अपरदन होता है वो ज़्यादा बढ़ जाता है भारी मशीनरी के प्रयोग से। नेक्स्ट वन की बात करें, सार्वजनिक मृदा ह्रास समीकरण के द्वारा प्रस्तावित है। तो जो सार्वजनिक मृदा ह्रास समीकरण दिया वो किसने दिया है? तो विसर मेयर ने दिया था, विस मेयर ने दिया था। क्या? सार्वजनिक मृदा ह्रास का समीकरण। नेक्स्ट वन की बात करें अगले प्रश्न की, बहुत महत्वपूर्ण है, ये समीकरण आपके नोट्स में दिया गया है, वन-लाइनर में भी है। ठीक है, चलिए ए बराबर R K L S C P, ये पूरा समझाया भी गया है उसमें। अरे अकेरिडिसाइड, ठीक है, acaricide are used as against, जो अकेरिसाइड होता है यह किसके अगेंस्ट होता है? तो माइट के अगेंस्ट इसका इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, माइट के लिए हम लोग क्या करते हैं? एकेरिसाइड इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, कीट के लिए इंसेक्टिसाइड, फंग, फंजाई के लिए फंजीसाइड, रोडेंट के लिए रोडेंटिसाइड। ठीक है ना, माइट के लिए एकेरिडी, अकेरिसाइड। ठीक है ना, चलिए बात करेंगे निम्नलिखित में से कौन सा विषाणु जनित रोग है? वायरस के द्वारा कौन होगा? पोटैटो मोजैक। मोजैक जहां भी आ जाए समझ लीजिए वायरस के द्वारा होगा। ठीक है ना, चलिए आलू का मोजैक यह एफिड के द्वारा फैलाया जाता है। तंबाकू का मोजैक एफिड के द्वारा। जो भी हमारे वायरस वाले हैं वो एफिड के द्वारा ज़्यादा चांस रहता है। आलू का पत्ती सिकुड़न श्वेत मक्खी, कपास का पत्ती सिकुड़न श्वेत मक्खी, जो पत्ती सिकुड़न है वो वाइट फ्लाई के द्वारा जिसे बमैसिया टबैकी बोलते हैं। बड निक्रोसिस जो होता है ये थ्रिप्स के द्वारा, और मिर्च पत्ती का सिकुड़न जो होता है वो थ्रिप्स के द्वारा, साथ ही साथ गेहूं पत्ती मोजैक जो होता है ये माइट के द्वारा ट्रांसमिट किया जाता है। अगले प्रश्न की तरफ चलेंगे हम लोग। गुणवत्तापूर्ण बीज उत्पादन में वांछित न्यूनतम पृथक्करण दूरी है क्या है? जो गुणवत्तापूर्ण बीज उत्पादन में वांछित न्यूनतम पृथक्करण दूरी कितनी होनी चाहिए? तो याद रखिएगा आनुवांशिक शुद्धता बनाए रखने के लिए आवश्यक होती है वांछित न्यूनतम पृथक्करण दूरी, और अधिमिश्रण रोकने के लिए वांछित न्यूनतम पृथक्करण दूरी आवश्यक होती है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी हमारा बी, ए और बी दोनों बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट वन की बात करें हम लोग, गेहूं धान इसका जो आइसोलेशन डिस्टेंस होता है वो तीन तीन मीटर का होता है। धान मटर का तीन तीन मीटर, सोयाबीन तीन तीन मीटर रहेगा। आपसे यहाँ पूछ लेता है एक बैंगन का, तो बैंगन का एक हज़ार और चार सौ ये रहता है आइसोलेशन डिस्टेंस। बात करें सूरजमुखी के बीज क्या कहलाते हैं, तो सूरजमुखी के बीज को एकेन कहा जाता है, एकेन के नाम से जाना जाता है। गेहूं के बीज को क्या कहते हैं, तो कैरियोप्सिस कहते हैं। धान के कैरियोप्सिस कहते हैं। सूरजमुखी के बीज को एकेन कहा जाता है। गाजर के बीज को सीजोकार्प कहते हैं। चना मटर को दाल या लेग्यूम कहते हैं। नारियल को नट कहा जाता है। नेक्स्ट वन की बात करें हम लोग, बीज पृष्ठ से रोगाणुओं के उन्मूलन की प्रक्रिया कौन सी होती है, बहुत महत्वपूर्ण है। तो सीड डिसइंफेक्टेशन जो होता है, जो सीड डिसइन्फेस्टेशन, लगातार बोलने में थोड़ी सी दिक्कत होती है, सीड डिसइन्फेस्टेशन इसके द्वारा क्या किया जाता है, बीज पृष्ठ से रोगाणुओं के उन्मूलन की प्रक्रिया के अंतर्गत इसे जाना जाता है। आगे बात करेंगे हम लोग नेक्स्ट वन की, फलों में उपस्थित सबसे मीठी शर्करा कौन सी है, तो फ्रक्टोज होती है। सक्रीम वगैरह के बारे में हम लोग नए चैनल पे साइंस में पढ़े ही हैं। जो फ्रक्टोज होता है इसका सूत्र क्या होता है, तो C six H twelve O six होता है। ठीक है, चलिए, मूली की देर से कटाई का परिणाम क्या होता है, बहुत महत्वपूर्ण है। तो मूली की देर से कटाई पे क्या होता है, खोखलापन या पीथीनेस आ जाता है। एग्जैक्टली ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगर देर से मूली की कटाई करेंगे तो उसमें खोखलापन आ जाएगा। तो ये रहा भाइयों हमारा 2016 का इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर सॉल्व, जो दो भागों में हमने कंप्लीट कर लिया है। और फिर से कहेंगे जो लोग यहाँ तक पहुँचे आप लोग नए चैनल से जुड़ जाइए और प्रैक्टिस करते रहिए। कैसा रहा सेशन कमेंट करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए Agri Guruji's. राष्ट्रहित में शिक्षा। जय हिंद, वंदे मातरम।